तो hello everyone, welcome back to my channel, it's me Reena and you watch Fashioneet TV. जैसा कि हम सबको पता है कि Arman Malik है इन दिनों bigg boss के घर में है, साथ में कृतिका भी है और पायल है वो घर से बाहर आ चुकी है। तो यहाँ पर अरमान और कृतिका की एक वीडियो क्लिप है, कुछ दिन पहले बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर viral हुई थी, जिसमें अरमान और कृतिका के इंटीमेट सीन्स हैं। लेकिन बाद में ये बात पायल ने बताई कि आप ध्यान से देखोगे तो उस वीडियो को एडिट किया गया है, वो bigg boss के घर से थी ही नहीं। इसका मतलब ये है कि कोई ना कोई ऐसा है जो हर रोज़ हर टाइम ये चाहता है कि Arman Malik की बेइज्जती हो या वो शो में आगे ना जा पाए। और यही सब रीज़न था कि Arman Malik के बारे में पायल ने ये चीज़ बताई कि कृतिका और अरमान के वो सीन तो उनके ही थे जिसमें अरमान और कृतिका है वो मस्ती कर रहे थे, लेकिन उसके बाद के जो भी बिस्तर वाले सीन थे वो है सब एडिट किए गए थे। ये सच्चाई पायल ने सामने लाई थी और तब तक तो bigg boss के घर से भी कोई जवाब नहीं आया था, क्योंकि bigg boss का क्या है कि Arman Malik के खिलाफ जितनी ज़्यादा नेगेटिव चीज़ें सोशल मीडिया पर बोली जा रही थी उतना ज़्यादा bigg boss का तो फ़ायदा हो रहा था। तो bigg boss इस चीज़ का फ़ायदा उठा रहे थे, एक बार भी नहीं किया। फिर जब शिवसेना की एक लेडी ने ये कहा कि bigg boss जैसा शो है बंद होना चाहिए, उसमें ऐसे सीन्स दिखाए जाते हैं, ऐसे कपल को बुलाया जाता है, तो जब बात यहाँ पर शो बंद होने की आई ना, तब bigg boss में अनिल कपूर ने स्टेज पर आकर कहा कि जियो सिनेमा इसके लिए जिम्मेदार नहीं है। फाइनली जियो वाले ने ये कह दिया है कि वो इन सब चीज़ों के लिए जो भाई फर्स्ट टाइम पे ये क्लिप है वो जो जिसने भी viral की है या जिसने भी एडिट किया उसका पता वो खुद लगवाएंगे। ये है इंसाफ अरमान और कृतिका के लिए, क्योंकि यहाँ पर उनका पूरा परिवार है वो इस चीज़ के मामले में सफ़र कर रहा है। क्योंकि आप देख सकते हो अरमान और कृतिका तो अच्छा खेल रहे हैं, bigg boss चल ही उन्हीं के दम पे रहा है वैसे देखे तो। और यहाँ पर पायल को इतना ज़्यादा बोला जा रहा है, इतना बुरा भला कहा जा रहा है, उस छोटे छोटे मासूम बच्चों के बारे में बोला जा रहा है, तो इसमें पायल की कोई गलती नहीं है। और दूसरी बात रही दो शादियों की, तो यहाँ पर जो भी Arman Malik के साइड में बोलता है उसको लोग यहाँ पर गलत कमेंट करते हैं, लेकिन दो शादियों के लिए पायल बारी बारी से माफ़ी मांग रही है और यही कह रही है कि हमारे टाइम पे सिचुएशन अलग थी। और यहाँ पर पायल ने ये साफ कर दिया है कि हमारे टाइम पे भी बहुत बुरा हुआ हमारे साथ, कृतिका ने भी सुसाइड करने की कोशिश की थी, मैंने भी और अरमान ने भी, और एक टाइम ऐसा था कि हम एक दूसरे की शक्ल भी नहीं देखते थे। फिर वो ही बात है ना कि भगवान ने जोड़ी लिख रखी थी, जहाँ संयोग थे वहीं थे। यहाँ पर कृतिका की भी और पायल की भी बॉन्डिंग लिखी थी। एक टाइम था जब दोनों एक दूसरे से नफरत करती थी, बेस्ट फ्रेंड थी, लेकिन आज एक दूसरे के बिना नहीं रह सकती। इस मामले पर भी लोग इतने तरह के सवाल करते हैं, भाई कृतिका और पायल एक दूसरे के साथ रहती है ना तो उन दोनों के भी संबंध होंगे। तो ये भी पायल ने कहा था कि ऐसा कुछ भी नहीं है।
उनकी मजबूरी थी उस टाइम पे, पायल की ये मजबूरी थी, आज कोई मजबूरी नहीं है। पर आप ब्लॉग्स में देख सकते हो कि अरमान है पायल को इतना ही इंपॉर्टेंस देखते हैं। कुछ लोग कहते हैं या कृतिका को पूछता है, पायल को नहीं पूछता, तो कहीं भी से भी देखने को नहीं लगता। और यदि पायल खुश नहीं होती तो आज वो उन्हें छोड़ सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि आज उनका फेस है वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और वो चाहे तो अपने बच्चों का मतलब गुजारा चला सकती है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर रही क्योंकि बिना बाप के बच्चों का रहना या फिर पायल का Arman Malik से अलग होना, क्योंकि लोग लगातार कमेंट कर रहे हैं कि पायल को तलाक दे देना चाहिए Arman Malik को। आपको इससे क्या मिलेगा? एक घर उजड़ जाएगा। यहाँ पर bigg boss में जाने का फैसला सब लोगों को लगता है कि Arman Malik का गलत था, लेकिन अरमान और उसकी फैमिली है वो ये प्रूफ करने के लिए bigg boss के घर में गए थे कि जो दो शादियां की है और जो मतलब कृतिका और पायल का बॉन्ड है वो रियल में रियल है, लेकिन लोगों ने इस तरफ ध्यान नहीं दिया। बस क्या हमें पहले पता नहीं था कि अरमान की दो शादियां हुई है। और रही बात उस केस की, तो Arman Malik पर केस चल रहा है रेप से रिलेटेड, तो ये बात भी पहले से मतलब सोशल मीडिया पर थी, लेकिन जब से विशाल को थप्पड़ लगा है तब से चीज़ें उभर उभर कर सामने आ रही है। तो कोई तो होगा ना जो इन चीज़ों को बाहर निकाल रहा है, सोशल मीडिया पर फैला रहा है। इसका मतलब यही है कि कोई Arman Malik को बदनाम करना चाह रहा है ताकि वो शो में आगे ना बढ़े या उसको है शो को उतनी ही टीआरपी मिलती है तो शो वाले भी कुछ नहीं कहते। तो यहाँ पर नुकसान किसका हो रहा है? Arman Malik का हो रहा है और पायल को इन सब चीज़ों को भुगतना पड़ रहा है। दूसरी बात है वो कृतिका की एक वीडियो जिसमें वो एक बूढ़े आदमी के साथ डांस कर रही थी दिल्ली के बार में, तो आपको याद होगा कि Arman Malik ने जो वो डांस कर रहे हैं वो उनके दोस्त हैं Arman Malik के, ये भी उनको भैया बोलती हैं कृतिका और पायल। तो पायल ने बताया कि वो हमारे फैमिली फ्रेंड है और हमारे घर में बिल्कुल फैमिली मेम्बर की तरह रहते हैं। तो आप सोचो आप उनका नाम कितना ज़्यादा बदनाम कर रहे हो। वो एक मतलब जिम ट्रेनर हैं शायद, और वो Arman Malik के अच्छे दोस्त हैं, कई बार उन्होंने व्लॉग में उनको दिखाया भी है और वो कैसे शायद दिल्ली में रहते हैं। और उस टाइम पे कृतिका ने शायद उनके साथ डांस किया होगा और वो वीडियो अब जाकर इतनी ज़्यादा viral हो रही है। उस टाइम पर भी उन्होंने वो वीडियो है सोशल मीडिया पर डाली थी, लेकिन तब नहीं गौर किया किसी ने। आज यदि bigg boss के घर में कृतिका के करेक्टर पर सवाल उठाए जा रहे हैं क्योंकि विशाल को उन्होंने गलत बोल दिया था, ये माफ़ी भी Arman Malik ने मांग ली थी, कृतिका ने भी मांगी थी कि मुझे नहीं पता था। दूसरा, विशाल और अब अरमान के बीच में तो सब ठीक हो गया था, लेकिन सोशल मीडिया पर अभी भी ठीक नहीं हुआ है। लगातार कृतिका को इतना ज़्यादा बदनाम किया जा रहा है कि वो छोटे कपड़े पहनती है, वो पहले भी तो पहनती थी ना, और शो में आज से पहले जितनी एक्ट्रेस आई हैं क्या वो वैसे कपड़े नहीं पहनती थी? लेकिन सिर्फ कृतिका पर ही सवाल उठाए जा रहे हैं। तो अब बहुत सारी चीज़ें हैं वो सामने आएंगी, सच और झूठ क्या है वो पता चल जाएगा। हो सकता है Arman Malik फैमिली है जो है कई चीज़ें उनमें सही हो और प्रूफ अभी तक भी नहीं, सबूत किसी का नहीं मिला है। रही बात उस रेप केस की, तो उसका भी कोई अभी तक पक्का नहीं है, किया है कि नहीं किया है, सिचुएशन क्या।